जैशी कृष्णा दोस्तों वियसराँ फैमिली में आपका स्वागत है दोस्तों इस बार दिपावली देखें दो दिन मानी जारी है 31 अक्टूबर और 1 नवेंबर दोस्तों दिवाली की जो पूजा का महत्व है वो अमावस्य के अंदर माना जाता है और 31 अक्टूबर यानि गुरुवार के दिन दिवाली का पूजन करना बहुत ही सरवार सिद्ध योग माना जा रहा है तो आप 31 अक्टूबर गुरुवार के दिन ही लक्ष्मी पूजन करे निश्चित ही आपको आपकी सभी प्रकार की मनोकामना अवश्य ही पूरी होंगी साथ ही दोस्तों अमावस्या का दिन पित्रों का माना जाता है तो इस दिन अपने पित्रों के नाम से ये उपाय अवश्य करें और गुरुवार का दिन शीहरी विष्णू का माला जाता है और अमावस्या तिथी भी देखे भगवान विष्णू को समर्पित है बहुत ही शुब योग बनावा है इस योग में अगर आप एक चुटकी हल्दी और गुड से ये उपाय कर लेते हैं तो यकीन मानिया आपकी क पावन और शुब माला गया है और अमावस्या तिथी गुरुवार के दिन पढ़ना बहुत ही दुलब योग बनावा है इस योग में आपको इस उपाय को अवश्य करना है गुरुवारी अमावस्या का बहुत के कारे में बाधा आ रही है तो अमावस्या तिथी पर अपने पित्रों का तरपन अवश्य करना चाहिए दोस्तों यह है तो छोटा सा उपाई इस उपाई को करने से आपके घर में माता लक्षमी का आगमन होता है सुख सोभागे की प्राप्ति होती है जीवन में चल रही पर नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुश सके दोस्तों गुरुवारी अमावस्या के दिन स्नान के पानी में चुटकी पर हल्दी डाल कर अवश्य हिस्नान करना चाहिए इससे स्वभागे की प्राप्ति होती है और स्नान करने के बाद पीले वस्त अवश्य धारन करने दोस्तों देखे गुरुवार का दिन शीहरी विश्नु का माला जाता है तो इस दिन आप एक लोटे में थोड़ी सी चुटकी भर हल्दी चने की दाल और गुड डाल कर केले के जड़ में ओम ब्रहम ब्रहस्पते नमा कहते हुए जल अवश्च चड़ाना चाहिए ऐसा करने से श्रीहरी विश्णू की किरपा प्राप्त होती है साथ ही दोस्तों इस दिन जो आपको उपाय करना है उसके लिए आपको देखे एक लोटा जल लेना है उसमें चुटकी भर आपको हल्दी डालनी है और साथ ही आपको ग्यारा दाने चावल के लेने हैं और एक डली गुड की लेनी है आपको छोटी सी गुड की डली लेनी है औ आपको तुलसी के विरिक्ष के पाथ जाना है और ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमा कहते हुए आपको तुलसी में वो हल्दी वाला जल अवश्य ही अर्पित करना है और अपने सीधे हाथ में 11 दाने चावल के और गुड की डली को रख कर अपनी मनों का आमना बोल कर अवश्य ही चड़ा देना है दोस्तों ऐसा करने से श्रीहरी विष्णू की किरपा प्राप्त होती है और श्रीहरी विष्णू को तुलसी अतिप्रिये मानी गई है इस दिन अगर हम तुलसी माता का पूजन करते हैं तुलसी माता से अर्जी लगाते हैं तो हमारी जो मनों क वो शीक्र पूरी होती है दोस्तों ये हल्दी वाला उप्पाय परिवार के सभी सदस्य कर सकते हैं ऐसा करने से उनका सोया हुआ भाग्य जाग जाता है सुख सो भाग्य की प्राप्ति होती है जीवन में चल रही परेशानियों का अंत होता है और जो आपकी मनो कामना है उसको बोल कर आपको ग्यारा दाने चावल के और गुर की डली को तुलसी माता पर चड़ा देना है और तुलसी पर आपको साइकाल के समय आपको एक दीपक जलाना है गोल बाती का दीपक जलाना है उसमें भी आपको चुटकी भर हल्दी डाल कर ये दीपक जलाना है दोस्तों जो भी आपकी मनों कामना है वो अवश्य ही पूरी होती है क्योंकि गुरुवार का दिन शीहरी विश्णु का ब्रस्पति का माना गया है जो सुक्स वभागे को पुत्रधन को देने वाले हैं इस दिन हल्दी का ये उपाय करने से निश्शिद ही आपकी मलो कामना पूरी होती है तो दोस्तों इस उपाय को करें लाप्राफ्ट करें आप सभी को जैशिद करें